हेलो दोस्तों, रमी कैसे खेलते हैं? तो गाइज़ आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे कि रमी कैसे खेलते हैं। तो उससे पहले कुछ इसके सिस्टम समझ लेते हैं। गाइज़ इसके अंदर आपको सेट बनाने होते हैं और सेट बना के खेलना होता है। और गाइज़ आपको ये रमी गेम खेलना भी आता है, पर आपको अभी तक याद नहीं आ रहा होगा और उस गेम को रमी गेम खेलना बोलते हैं, जो कि सेट बनाना होता है। अब गाइज़ इसमें सेट किस तरीके से बनाए जाते हैं वो देखेंगे। तो गाइज़ सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि कुछ इस तरीके से हमें कार्ड मिल जाते हैं और उसके बाद ये जो सेट बनाए ऊपर चार पाँच छः, इसको बोलते हैं हम चौगी, पंजी और छग्गी। ये जो सेट है गाइज इसको बोलते हैं प्योर सीक्वेंस। प्योर सीक्वेंस का मतलब ये होता है कि ये अनिवार्य होता है किसी भी गेम में। हमारे पास अगर ये है तभी हम शो कर सकते हैं, अगर ये नहीं है तो हम शो नहीं कर सकते हैं। इसके बाद गाइज दूसरा जो सेट होता है उसको बोलते हैं अपन इम्प्योर सीक्वेंस। इम्प्योर सीक्वेंस इसको क्यों बोलते हैं? क्योंकि गाइज इसमें जोकर लगा हुआ है और जोकर एक ऐसा पत्ता है जिसको आप कहीं पे भी यूज़ कर सकते हो, जैसे कि छग्गी सत्ती और अट्ठी का काम जोकर ने कर लिया, या आप इसको ये भी समझ सकते हो पंजी छग्गी सत्ती, पंजी का काम जोकर ने कर लिया। जोकर एक ऐसा पत्ता होता है गाइज जो बिल्कुल हर जगह फिट हो जाता है, मतलब बिल्कुल फ्लेक्सिबल पत्ता होता है। ये कहीं पर भी, जैसे कि आपको कोई कहीं पे भी किसी भी पत्ते की ज़रूरत हो तो आप वहाँ जोकर यूज़ कर सकते हो। और गाइज ज़्यादातर आपके पास अगर जोकर आया है, जब कार्ड मिलते हैं तब जोकर अगर आपको मिला है तभी आपके जीतने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। इसके बाद गाइज हम तीसरी बात करेंगे, उसको बोलते हैं सेट। अब गाइज इसको सेट बोलते हैं, जैसे कि दुग्गी दुग्गी दुग्गी, तीनों कार्ड अलग अलग पच्ची है। जैसे कि ये भी देख लो, ईंट की दुग्गी है, उसके बाद हुक्म की दुग्गी है और उसके बाद चढ़ी की दुग्गी है। तो गाइज तीनों पत्ते अलग अलग होने चाहिए और उनका नंबर सिस्टम सेम होना चाहिए। जैसे कि बादशाह बादशाह बादशाह, इक्का इक्का इक्का, पंजी पंजी पंजी, तो इस तरीके से इसको बोलते हैं सेट। और गाइज ये आप एक जो आप गेम खेलते हो उसमें दो सेट बना सकते हो गाइज, एक प्योर सीक्वेंस बना सकते हो, एक इम्प्योर सीक्वेंस बना सकते हो। उसके बाद बात करेंगे जो ये है, इसको बोलते हैं सेट के साथ जोकर। ये बिल्कुल सेट ही होता है गाइज, पर अब देख लो जोकर यहाँ पर भी काम करता है। मक्का मतलब आप समझ लो जोकर एक ऐसा पत्ता हो गया जो हर जगह यूज़ हो जाता है, हर जगह, मतलब आपको कहीं पे भी जोकर को यूज़ कर सकते हो। अब इसके बाद बात करेंगे कि हमें सेट किस तरीके से बनाने होते हैं। अब मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले इस चीज़ को समझ लो, इसको बोलते हैं रमी रूल्स, कि आप आपको एक तो प्योर सीक्वेंस बनाना होगा, एक सीक्वेंस बनाना होगा और दो सेट भी बना सकते हो और सीक्वेंस भी बना सकते हो। अब गाइस मैं आपको समझाता हूँ। जैसे कि ये हो गया प्योर सीक्वेंस, जैसे कि बेगम बादशाह इक्का तीनों एक ही पत्ते हैं, जैसे कि लाल के ही होने चाहिए, तीनों नंबर सिस्टम सेम होना चाहिए सबका। जैसे बादशाह बेगम इक्का दुग्गी तिग्गी चौगी, तो सब उसी पत्ते का होना चाहिए। ऐसा नहीं हो सकता कि आपने लाल की दुग्गी, दुग्गी लगा ली, तिग्गी हुक्म की लगा ली, ऐसे नहीं हो सकता गाइस, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। इसके बाद चौगी पंजी छगी, ये भी प्योर सीक्वेंस ही होता है गाइज। और गाइज इसके बाद आप देख लो, अब यहाँ पर आप सेट भी लगा सकते हो, सीक्वेंस भी लगा सकते हो। दो तो आप, एक तो आपको प्योर सीक्वेंस होना अनिवार्य है और एक इम्प्योर होना अनिवार्य है। उसके बाद दो आप सेट भी बना सकते हो, सीक्वेंस भी बना सकते हो, प्योर सीक्वेंस भी बना सकते हो, कुछ भी बना सकते हो उसमें।
तो अब गाइज आप देख लो, छग्गी सत्ती का काम जोकर ने कर लिया, अट्ठाईस नेसला नेसला। तो ये हो गया सेट सीक्वेंस, इम्प्योर सीक्वेंस। और उसके बाद दुग्गी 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 का हो गया सेट। तो गाइज़ इस तरीके से आपको सेट्स बनाने होते हैं, फिर इसके बाद शो करना होता है। आपको मिलते हैं कार्ड ऑटोमेटिक, जो कि आरएनजी एक कंपनी है राजस्थान, मतलब पूरे इंडिया की। उसके अंदर क्या होता है कि आपको रेंडमली जो कार्ड होते हैं वो अचानक मिलते हैं, किसी कंपनी द्वारा नहीं मिलते हैं। गेम बिल्कुल जेन्युइन होता है, कोई इसमें दिक्कत नहीं होती है। तो गाइज़ अब मैं आपको एक मैच खेल के दिखाऊंगा, लाइव मैच, जिससे कि आप रमी खेलने में बिल्कुल परफेक्ट हो जाओगे गाइज़। और गाइज़ अगर आप अभी तक वीडियो को देख रहे हो, वीडियो को लाइक कर देना और मेरा चैनल को सब्सक्राइब कर देना गाइज़, क्योंकि मेरे मेरा जो पुराना चैनल था वो कुछ कारणों से हटा दिया गया है यूट्यूब से, तो मैंने नया चैनल बनाया है गाइज़। तो प्लीज़ सपोर्ट दिखाना अपना और इसको सब्सक्राइब ज़रूर कर देना गाइज़। तो गाइज़ अब मैं आपको एक रमी गेम खेल के दिखाता हूँ, वो देखने के बाद बिल्कुल आप बिल्कुल सीख जाओगे रमी कैसे खेलते हैं गाइज़। तो चलिए नया मैच स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से हमारा मैच कुछ स्टार्ट हो जाता है। उसके बाद हमें इस तरीके से पत्ते मिल जाते हैं। अब गाइस सबसे पहले हम इनको शॉर्ट पर क्लिक करेंगे और शॉर्ट कर देंगे। शॉर्ट करने के बाद गाइस अब हम अपन चोगी उठा लेंगे, क्योंकि उस पर जोकर बना हुआ है। तो गाइस जोकर वाले पत्ते हमेशा ऑलवेज उठा लेने चाहिए, क्योंकि जोकर वाले पत्ते बहुत ही काम के होते हैं और बहुत ही काम आते हैं हमारे। तो गाइस हमने उठा लिया और एक हमारे पास जो वेस्टेज पत्ता होगा उसको हम गिरा देंगे गाइस। और गाइज़ एक चीज़ ध्यान रखना, फिनिश स्लॉट पे तब गिराना है तब जब हम शो करते हैं गाइज़। अब गाइज़ हमारे पास दो जोकर है, तो इसका मतलब हम ये मैच जीतने के काफ़ी चांसेस आ जाते हैं जब हमारे पास जोकर ज़्यादा होते हैं। तो गाइज़ अगर हमारे पास जोकर ज़्यादा है तो हमें मैच खेलना चाहिए। तो गाइज़ हमने तीन बेगम से बना लिया एक सेट जो आपको दिख रहा है, और तीन चार गुलाम हमारे पास है तो हमने उनसे भी बना लिया एक पूरी तरीके से सेट। तो गाइज़ हमारे पास दो सेट बन चुके हैं। अब गाइज़ हमें एक इम्प्योर सीक्वेंस बनाना है, एक प्योर सीक्वेंस बनाना है। तो गाइज़ इम्प्योर सीक्वेंस तो हम आसानी से बना लेंगे क्योंकि हमारे पास बहुत सारे जोकर है गाइज़। तो हमने इम्प्योर सीक्वेंस बना लिया, नेसला और देसला का काम जोकर ने कर लिया और गुलाम हो गया। तो हमने चढ़ी का जो ये बनाया है इसको बोलते हैं इम्प्योर सीक्वेंस और कंप्लीट बन चुका है। अब गाइज़ हम वेट करेंगे प्योर सीक्वेंस का, क्योंकि गाइज़ मैंने आपको पहले भी बताया था कि जब तक हमारे पास प्योर सीक्वेंस नहीं होगा तब तक हम मैच नहीं जीत पाएंगे। तो गाइज़ सामने वाले सामने वाला पत्ता गिराएगा और गाइज़ बिल्कुल जेन्युइन तरीके से चलता है गेम, इसमें कोई दिक्कत नहीं होती है गाइज़। अब सामने वाला जैसे ही पत्ता गिराएगा और हमें देखना होगा, हमें चाहिए होगा तो हम उठाएंगे, वरना नहीं उठाएंगे। तो गाइज़ देख लो, गुलाम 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 का तो हो गया एक हमारे पास सेठ, बेगम बेगम का हो गया सेठ, नेसला देसला का काम जोकर ने किया और गुलाम हो गया हमारे पास एक इम्प्योर सीक्वेंस, और दुग्गी तिग्गी और चोगी का काम कर लिया जोकर ने। क्योंकि गाइज जो जो चो, चोगी है वो एक तरीके से आप ये समझ लो कि वो वो चोगी जोकर की है, क्योंकि उसके नीचे जोकर बना हुआ है। तो जहाँ पर भी आपको ऐसा पत्ता दिखे जिसके नीचे जोकर बना होता है, वो जोकर ही होता है गाइज। पर वो एक कार्ड सिस्टम जोकर है, पर काम उसका वही होता है जो जोकर का होता है। अब गाइज हमें बस एक प्योर सीक्वेंस बनाना है, तभी हम शो कर पाएंगे गाइज। नीचे जो ड्रॉप लिखा हुआ है, ड्रॉप का मतलब होता है छोड़ना। जैसे कि हम मैच नहीं खेलना चाहते तो हम इस मैच को ड्रॉप भी कर सकते हैं गाइज। शो का मतलब होता है शो करना, डिक्लेयर करना, ये अलग फिनिश करना, ये अलग अलग सिस्टम होते हैं अलग अलग एप्लीकेशन के अंदर। इन सब का मतलब एक ही होता है कि आप शो कर रहे हो। तो गाइज़ अब देखेंगे हमारे पास हमें कितनी देर में वो पत्ता मिलता है जो हमें एक प्योर सीक्वेंस बनाने में काम आएगा गाइज़। और गाइज़ एक जो बेहतरीन रमी एप्लीकेशन है जिसके अंदर आप अच्छी तरीके से रमी खेल सकते हो, जो बिल्कुल सौ परसेंट जेन्यून है और जिसमें डिपॉजिट करके भी खेल सकते हो, उसका लिंक मैं कमेंट में डालूंगा गाइज, डिस्क्रिप्शन में नहीं डालूंगा, कमेंट सेक्शन में उसका लिंक डाल दूंगा, वहां से आप उस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिएगा। वो बिल्कुल जेन्यून एप्लीकेशन है गाइज और बेहतरीन एप्लीकेशन है, आपके लिए बहुत ही उपयोगी होने वाली है। तो गाइज आप देख लो हमारे पास इम्प्योर सीक्वेंस कम्प्लीटली बने हुए हैं, सेट्स भी बने हुए हैं। अब हम ओनली वेट कर रहे हैं प्योर सीक्वेंस का। जैसे ही हमारा प्योर सीक्वेंस बनेगा और हम शो कर देंगे गाइज। तो देखते हैं सामने वाला क्या गिराता है। और गाइज बिल्कुल इसमें एक सिस्टम ये भी होता है कि जब सामने वाले के जो पास जो पत्ता जाता है वो हमारे हाथों से होके जाता है, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा ऑलवेज। तो गाइज सामने वाला जो पत्ता गिराया उसने, अब हमें छग्गी नहीं चाहिए तो हम नया पत्ता उठाएंगे। तो गाइज जो पत्ता हमें नहीं चाहिए होता है वो हमें नई गड्डी से उठाना होता है, जो इधर बनी हुई है उससे हमें पत्ता उठाना होता है गाइज। और अगर सामने वाले ने जो गिराया है वो उठाना है तो हम उसको भी उठा सकते हैं गाइज। तो हमें एक पत्ता उठाना होता है, एक गिराना होता है, ये सिस्टम होता है गाइज। अब हमने दुग्गी गिरा दी है, इसके बाद अब हमारा जो ओपोनेंट है वो क्या गिराएगा क्या उठाएगा देखना गाइज। अगर उसको दुग्गी चाहिए होगी दुग्गी उठाएगा, नहीं चाहिए होगी तो उसमें से पत्ता उठाएगा। तो उसने दूसरे वाले उस जो गड्डी बनी हुई है उसमें से पत्ता उठाया। अब गाइज उसने देसला डाली है, अब हम उठा लेंगे क्योंकि हमारे पास एक गुलाम है, तो इस वजह से हमारा काम आसान हो जाएगा। तो हमें इस पत्ते की ज़रूरत थी, हमने उठा लिया। अब गाइज देसला, गुलाम और बेगम, ये हो गया ग्रुप। अब उसके बाद एक वेस्टेज पत्ता हम गिरा देंगे जो किसी काम का नहीं होगा। गाइज यहाँ पर हम मैच जीत चुके थे, पर मेरे मैंने कुछ गलत पत्ते गिराने की वजह से हम एक एक चाल ज़्यादा हो गई, क्योंकि यहाँ पर अगर हम चाहते तो तीन गुलाम से भी सेट बना सकते थे गाइज़, पर हमने गलती कर दी थी। तो अब अब देखते हैं, अब ये इस मैच को जीत के दिखाऊंगा गाइज़। और इससे बहुत सारे लोग काफ़ी सारा पैसा कमाते हैं जिनको रमी खेलना अच्छी तरीके से आता है गाइज़। तो कुछ इस तरीके से खेला जाता है, एक बार आपको ट्राई ज़रूर करना चाहिए। अच्छा गेम है गाइज़, बेहतरीन गेम है और आपको खेलना ज़रूर चाहिए। तो गाइज़ अब हमारा ओपोनेंट कुछ गिराएगा, देखते हैं हमारे काम की चीज़ गिराता है क्या। तो गाइज़ उसने छग्गी गिराई है, हमें नहीं चाहिए, हम नया पत्ता उठाएंगे गाइज़, देखते हैं क्या मिलता है हमें।
तो ये बिल्कुल जेन्युइन गेम है, इसमें कोई कभी कोई दिक्कत नहीं होती है और ना आप ये समझ सकते हो कोई फिक्स विक्स भी कुछ नहीं होते हैं, कार्ड सब हमें रेंडमली मिलते हैं गाइज़। तो गाइज़ आप देख लो हमें देसला मिल गई थी और हमारा काम हो चुका है। हमें एक प्योर सीक्वेंस बनाना था वो बन चुका है, इम्प्योर भी बन चुका है गाइज़। तो अब फिनिश लोट पे ले जाके डाल देंगे। अब गाइज़ ये होता है डिक्लेयर, काफ़ी सारी एप्लीकेशन में इसको शो बोलते हैं और काफ़ी सारी एप्लीकेशन में इसको अलग अलग तरीके से बोला जाता है, पर इसका मतलब यही है कि हम जीत चुके हैं गाइज़। अब हमें डिक्लेयर कर देंगे गाइज़। अब आप देख लो गाइज़ हमारे सारे सारे सीक्वेंस बन चुके हैं। इस कुछ इस तरीके से आपको भी सीक्वेंस बनाने हैं, जैसे कि सेट हो गया, इम्प्योर हो गए दो, उसके बाद प्योर सीक्वेंस हो गया। तो इस तरीके से प्योर सीक्वेंस इम्प्योर सीक्वेंस बनाओगे तभी आप शो कर पाओगे और डिक्लेयर करते ही गाइज़ हम जीत जाएंगे। हम कितने रुपए जीते हैं वो देखना गाइज़, हम पिचासी पैसे जीते हैं क्योंकि हमने एक रुपये का मैच खेला था। तो गाइज़ जितना कम खेलोगे उतना कम जीतोगे। बाय बाय दोस्तों, एप्लीकेशन का लिंक कमेंट में है, वहाँ से डाउनलोड ज़रूर कर लीजिएगा। Bye bye.